जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका डी सीरीज एंड फैक्ट में। दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो पे चर्चा करने वाले हैं कि झारखंड उत्पाद सिपाही का जो है दौड़ क्यों नहीं हो रहा है, कोर्ट केस में क्या इसका मैटर चल रहा है, और जो है दूसरी बात है दोस्तों कि इसमें झारखंड पुलिस की वैकेंसी कब आने वाली है या नहीं आने वाली है, ठीक है। और तीसरा हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों जो कि झारखंड दरोगा एसआई की वैकेंसी है वो कब आएगी, नहीं आएगी, ठीक है, और कितने पोस्ट की आने वाली है। इन सभी विषयों पे हम लोग इस वीडियो पे चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और दोस्तों अगर आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और जितना हो सके दोस्तों अपने दोस्तों के साथ जो है कि शेयर कीजिए इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जो फैसला है दोस्तों, ठीक है, क्या उसके बाद ही जो है कि उत्पाद सिपाही का running का डेट निकलेगा या आगे की कार्रवाई होगी, ठीक है। ये चीज़ें दोस्तों बहुत सारे व्यक्तियों में कन्फ्यूजन है कि नहीं कोर्ट का जो है डेट नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों जो तेरह तारीख को सुनवाई हुई है, तेरह नौ दो हज़ार तेईस को, ठीक है, उसमें ऐसा नहीं कि सुनवाई नहीं हुई है, उसमें एक्चुअल में जो सुनवाई हुई थी वो लगभग आधे घंटे की सुनवाई थी दोस्तों। लेकिन जो है कि सरकार के द्वारा कुछ ऐसे तथ्य रखे गए थे वहाँ पे जिसके कारण जो है कि फिर से नेक्स्ट डेट का मांग किया गया सरकार की तरफ से, जो कि फिर से नेक्स्ट डेट मिला है। अभी नेक्स्ट डेट में क्या होता है दोस्तों उसको देखते हैं, लेकिन सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं दोस्तों कि ये जो कोर्ट का जो अभी जो मैटर चल रहा है तो क्या इससे रद्द हो जाएगा। देखिए दोस्तों हर एक वैकेंसी पे जो है कि अभी कोर्ट में केस चल रहा है, आप अगर पिछला वैकेंसी को जो अभी चल रही है, ठीक है, उसमें भी केस चल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि मतलब उसमें कार्रवाई नहीं होती है। कार्रवाई होती है दोस्तों कि जैसे कि उत्पाद सिपाही है, अभी कोर्ट में इसका भी केस चल रहा है, तो अभी जो है कि सरकार के पास जो running लेने या आगे बढ़ाने की प्रक्रिया में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, ठीक है, जिसके कारण ये दौड़ अभी नहीं हो पाएगी, ठीक है ना दोस्तों। इस दौड़ को कम से कम होने के लिए जो है कि अभी तो लगभग एक डेढ़ महीना तो ये नहीं होने वाली है, लगभग ये दिसंबर जाएगी दोस्तों, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत सारे त्यौहार भी आ रहे हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों मेन फैक्ट जो है कि ये जो running अभी नहीं होने का, ठीक है, ये मेन कारण है कि ग्राउंड का अवेलेबल नहीं होना। मैंने आपको पिछले वीडियो पे भी इस चीज़ की जानकारी दी थी, ठीक है, कि अभी जो है कि ग्राउंड अवेलेबल नहीं है। और पहले क्या होता है कि अभी जो है कि सात लाख कैंडिडेट है, ठीक है, सात लाख में अगर यदि हम लोग मान भी लेते हैं कि चलिए अब्सेंट भी रहे, ठीक है, अनप्रजेंट रहे, तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास हज़ार या एक लाख, ठीक है, लेकिन फिर भी छः लाख स्टूडेंट तो दौड़ेंगे ही दौड़ेंगे, ठीक है दोस्तों। तो छः लाख स्टूडेंट को दौड़ाने के लिए सरकार के पास पर्याप्त सामग्री होनी चाहिए। अभी दौड़ को लेने के लिए दोस्तों सरकार को जो है बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता है, ठीक है, कुछ टेक्निकल गैजेट्स होते हैं, ठीक है, इतने इतने कैंडिडेट्स है, अगर एक दिन में पंद्रह सौ कैंडिडेट्स को दौड़ाया जाए दोस्तों तो जो है कि लगभग लगभग एक से डेढ़ महीने का समय लगेगी। और एडमिट कार्ड अगर जारी भी करेगी सरकार तो अपना जो है पूरा तैयारी होने के बाद ही जारी करेगी, क्योंकि एडमिट कार्ड दस दिन पंद्रह दिन पहले जारी करेगी, ठीक है। और दस पंद्रह दिन का जो ड्यूरेशन होता है दोस्तों, वो तो सरकार अपनी तैयारी में लगेगी कि जो है कि कहाँ दौड़ करवानी है, ठीक है, कहाँ दौड़ करवानी ये तो पहले से फिक्स रहेगा दोस्तों, ठीक है। लेकिन दौड़ करने के दौरान जो है क्या क्या वहाँ पे चीज़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है, तो उन चीज़ों के व्यवस्था पे समय लगता है, ठीक है। तो इसीलिए जो है कि दोस्तों अब की दौड़ में जो है विलम्ब हो रहा है। दोस्तों दूसरी बात करते हैं कि कोर्ट का फैसला आने के बाद डेट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों इससे कोई प्रभावित नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। कोर्ट का फैसला आए चाहे नहीं आए, ठीक है, ये वैकेंसी को अगर जे एस एस सी चाहेगी तो इसको आगे बढ़ा सकती है। लेकिन अभी क्या है कि दोस्तों कि झारखंड की जो स्थिति है, ठीक है, उस उससे आप रूबरू हैं, ठीक है, उससे आप जानते हैं कि अभी जो है कि झारखंड में कोई भी वैकेंसी जो है कि क्लियर होने का नाम ही नहीं ले रही है, हर वैकेंसी पे केस चल रही है, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं दोस्तों कि आप लोग को जो है कि झारखंड के वैकेंसी के ये जो उत्पाद सिपाही है कि इसके आस में रहना चाहिए, या फिर जो दरोगा की वैकेंसी आना आने वाली है, ठीक है, उसके आस में रहना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दरोगा की जो वैकेंसी है, ठीक है, वो अभी नहीं आने वाली है, ठीक है। आप इसके लिए एकदम कंफर्म रहें कि दरोगा की भी वैकेंसी नहीं आने वाली है, और ना ही दोस्तों अभी झारखंड पुलिस की वैकेंसी आने वाली है लगभग दो महीने तक, ठीक है। अभी दो महीने तक जो है दोस्तों कि ना झारखंड पुलिस की वैकेंसी आएगी, ना ही दरोगा की वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। क्योंकि अभी जो है, और आपको एक चीज़ बता देता दोस्तों कि जो झारखंड पुलिस की जो वैकेंसी आएगी, ठीक है, इसमें बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि तेरह हज़ार चौदह हज़ार, मैंने भी एक वीडियो बनाया था दोस्तों, लेकिन इसका जो फैक्ट सामने आया है दोस्तों, तो कि यह झारखंड पुलिस की जो वैकेंसी ये लगभग पाँच हज़ार के लगभग सीटें आने वाली है, ठीक है। ये पाँच हज़ार सीटों की वैकेंसी आएगी झारखंड पुलिस की, ठीक है। जबकि अभी रिक्ति बहुत है दोस्तों, ठीक है। आप लोग ने न्यूज़ में भी पढ़ा था कि जो बीस हज़ार जो है नियुक्ति किया जाना है पुलिस फोर्स में, जो कांस्टेबल का नियुक्ति होता है, लेकिन फिर भी दोस्तों पता नहीं क्यों है ना, सिर्फ पाँच हज़ार की ही वैकेंसी आने वाली है। आप लोग देख लीजिएगा जिस समय आएगी, ठीक है। लगभग ये जो वैकेंसी है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि दिसंबर में, ठीक है, हो सकता है कि ये वैकेंसी आए दिसंबर के फर्स्ट वीक में जो है ये हो सकता है कि झारखंड पुलिस की वैकेंसी आए। लेकिन अगर दरोगा की बात करें दोस्तों, तो दरोगा की जो वैकेंसी है दोस्तों अभी नहीं आने वाली है, ठीक है। उसके लिए जो है कि अभी पाँच छः महीने, मतलब अभी दूर दूर तक जो है कि उसका कोई चर्चा नहीं है दोस्तों। तो अभी उस वैकेंसी के आस पे आप लोग नहीं रहें, ठीक है। जो भी है फैक्ट है दोस्तों, आप जो है कि इसको जब आएगा तो आप देखिएगा मेरे बातों को, है ना, कि मैंने ऐसे ही बोला था, ठीक है, कि कुछ फैक्ट था इसमें, ठीक है। और अभी जैसे कि जानते हैं दोस्तों कि जेएसएससी के जो चेयरमैन है वो भी चेंज हो हो चुके हैं, क्योंकि जो पूर्व में झारखंड के डीजीपी थे, ठीक है, उनको जो है जेएसएससी का चेयरमैन अभी बनाया गया, तो हो सकता है कि कार्य में थोड़ा तेज़ी आ जाए, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए तो नहीं कुछ कह सकते हैं कि अब कब होगा, लेकिन इतना तो कंफर्म है कि दोस्तों कि नवंबर के लास्ट या दिसंबर के फर्स्ट में ही जो है कि एडमिट कार्ड आने की संभावना हो सकती है running का। आपको जो है दोस्तों अभी अपॉर्चुनिटी है कि जो है कि स्टडी, ठीक है, वो आप स्टडी को अच्छे से पूरे कीजिए। आपको यदि नोट्स चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे जोड़ ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, ताकि वहाँ से आपको नोट्स अवेलेबल करा दूँ मैं, ठीक है। और जो है दोस्तों कि अगर यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों अगर यदि आप नए इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो, ठीक है। आपको जो भी जानकारी दिया जाएगा इस चैनल पे वो ऑथेंटिक ही होगी दोस्तों, ठीक है। जय हिंद दोस्तों।